मित्रों नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube channel doctor H S Rawat, Facebook page doctor H S Rawat. मैं हूं आचार्य hsrawat। आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूं 25 अगस्त की रात एक बजकर के पैंतीस मिनट पर शुक्रदेव दैत्यगुरु शुक्र नीच अवस्था में आ जाएंगे, परम नीच अवस्था में आ जाएंगे और केतु के साथ युति करेंगे। एक तो ग्रह का नीच होना और फिर केतु के साथ युति में आना और फिर मेरा ऊपर से ये बोलना मिलेगी बहुत बड़ी रात, ये थोड़ा सा अपोजिट है मामला, लेकिन इसको पूरा आपको समझाने की कोशिश करूंगा क्या है ये रहस्य, ये सारा मैं आपको बताता हूं। <clears throat> मित्रों, कोई ग्रह जब नीच होता है, परम नीच होता है, तो वो बहुत बुरा फल करता है, लेकिन अगर उसका नीचभंग राजयोग बन जाए तो फिर तीन गुना अच्छा फल भी करता है। और यहां पर आठ राशि वालों के लिए शुक्रदेव का तीन गुना नीचभंग राजयोग बना हुआ है। चार राशियों पर कष्ट है और चार में से दो पे थोड़ा ज्यादा कष्ट है, और दो पे जो कष्ट है वो हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से है। पूरा एक एक आपको समझाने की कोशिश करूंगा, बारह राशियों का फलादेश आपको बताऊंगा। उससे पहले आपसे निवेदन करूंगा, मेरा यूट्यूब चैनल Subscribe करें, नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, वीडियो को SHARE करें और वीडियो को LIKE करें। चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि की अगर हम बात करें तो यहां पर शुक्र के पास दो डिपार्टमेंट हैं, एक धन का है और एक वैवाहिक जीवन का है। अब यहां धन और वैवाहिक जीवन दोनों को लेकर के वो नीच हो गया है, दरिद्र योग बना दिया उसने। दरिद्र योग बन गया, लेकिन नीच हुआ है वो कन्या राशि में, और कन्या राशि का स्वामी बुध केंद्र में बकरी होकर के बैठा हुआ है। इसका मतलब ये रहा कि जो ग्रह नीच होता है उसका स्वामी जिसमें नीच होता है केंद्र में हो तो वो नीच भंग राजयोग बन जाता है। तो मेष राशि वालों के लिए नीच भंग राजयोग बनता है। इसलिए यहां पर सिर्फ इतना जरूर आएगा कि पति पत्नी में से किसी एक के स्वास्थ्य पर नुकसान होगा या कोई सर्जरी वगैरह हो सकती है, इसका ध्यान रखने की जरूरत है। धन के मामले में कोई कमी नहीं आती। वृष राशि, वृष राशि उन दो राशियों में से एक राशि है जिसकी हेल्थ पे इफेक्ट आएगा। वृष राशि में मंगल बैठा हुआ है और साथ में शुक्र नीच का है, राशि का स्वामी, और केतु के साथ है। इसका मतलब कहीं पेट में तकलीफ, पेट की सर्जरी होने का योग बनेगा।
और यहाँ थोड़ा सा ध्यान आपको अपने स्वास्थ्य का रखना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे मिथुन राशि। मिथुन राशि का स्वामी बुध तो धन भाव में बैठा हुआ है, चौथे भाव में शुक्र यहाँ पर नीच हुए हैं, तो मिथुन राशि वालों का नीच भंग राजयोग बनता नहीं है। तो यहाँ आप ये कह सकते हैं कि संतान को थोड़ा कष्ट होने का योग बनेगा, संतान के पैरों में तकलीफ आ सकती है, इतना ही ध्यान रखना है आपको। अपने बच्चों की चोट वगैरह न लग जाए, साइकिल तेज न चलाएं, गाड़ी तेज न चलाएं। कर्क राशि, कर्क राशि के अंदर सुख साधन और लाभ का स्वामी है, नीच होकर के विदेश स्थान पर बैठा हुआ है, लेकिन नीच भंग राजयोग बना हुआ है। बाहर से पैसा आने का योग बनता है। माँ का थोड़ा स्वास्थ्य, पैरों में तकलीफ हो सकती है, बड़े भाई को थोड़ा पेट में तकलीफ हो सकती है। हेल्थ इश्यूज तो नीच भंग राजयोग में आते हैं, लेकिन ये ध्यान रखने वाली बात है कि कर्क राशि वालों के लिए भी अच्छा है। अभी तक दो ही राशि मैंने ऐसी बताई कि एक वृष और एक मिथुन, जिन पर थोड़ा कष्ट है। और जो मैंने कहा था ना कि बड़ी राहत जो मिलेगी आपको, वो उसका कारण यह है कि जो शुक्र था वो मंगल और शनि की दृष्टि में था। मंगल और शनि की दृष्टि में जब शुक्र होता है, दुराचार, व्यभिचार, ये तकलीफें, स्त्रियों को तकलीफें होती हैं। सिंह राशि, ये कैरियर का स्वामी नीच हुआ है धनभाव के ऊपर, लेकिन यहाँ पर सिंह राशि के अंदर भी नीचभंग राजयोग बना हुआ है। अब आप बोलोगे कैसे बना हुआ है, यहाँ तो बुध केंद्र में नहीं है, लेकिन यहाँ बृहस्पति केंद्र में है। अब बृहस्पति केंद्र में होने से भी नीचभंग राजयोग इसलिए बनेगा, एक तो बृहस्पति की दृष्टि शुक्र के ऊपर है, और दूसरा एक नियम है नीचभंग राजयोग में, जो ग्रह नीच होता है और वो जिस राशि में उच्च होता है उसका स्वामी केंद्र में हो तो भी नीचभंग राजयोग बनता है। तो यहाँ शुक्र मीन राशि में उच्च होता है और मीन राशि का स्वामी गुरु केंद्र में है दसम भाव में, तो यहाँ पर भी नीचभंग राजयोग बनता है। इसलिए सिंह राशि वालों के लिए भी कैरियर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है। कन्या राशि की आपकी राशि के अंदर ही नीच है ये, और यहाँ पर नीचभंग राजयोग बनता नहीं है किसी प्रकार का, तो कन्या राशि को भी थोड़ा सा तकलीफ है। कन्या राशि वालों को तकलीफ है कि पिता के स्वास्थ्य में खराबी हो सकती है और साथ में थोड़ा सा कहीं धन का नुकसान हो सकता है, परिवार में किसी को कष्ट हो सकता है, लेकिन आपके ऊपर बहुत ज़्यादा भारी नहीं है। हेल्थ का ध्यान रखना पड़ेगा। तुला राशि, तुला राशि वाले तीसरी वो राशि है जो तुला राशि जिसकी मैंने बताई आपको, चौथी राशि हो गई है। तो यहाँ पर शुक्र नीच केतु के साथ बारहवें भाव में बैठा है, तो आपके पैरों में चोट लग सकती है।
दो नंबर की राशि, सात नंबर की राशि, तीन और छः नंबर की राशि, ये राशियाँ ऐसी हैं जो चार हैं, जिसमें से वृष राशि और तुला राशि दो राशियों पर कष्ट आता है। अब हम बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के अंदर लाभ स्थान पर नीच हुआ है, लेकिन केंद्र में बृहस्पति है। केंद्र में बृहस्पति होने से शुक्र का नीचभंग राजयोग बनता है। यानी पहले जो शुक्र चल रहा था सिंह राशि में, उससे बहुत बड़ा रिलीफ आ रहा है। नीच होने के बावजूद भी बहुत बड़ा रिलीफ, ये एक बहुत बड़ी बात है। धनु राशि में बात करेंगे, शुक्र नीच होकर के बैठा हुआ है और <clears throat> यहाँ पर अगर देखा जाए तो शुक्र की जो नीचता है वो ख़त्म नहीं हो रही है, क्योंकि केंद्र के अंदर ही है। तो यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है, आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखनी पड़े। मकर राशि की अगर हम बात करें तो यहाँ शुक्र भाग्यस्थान पर नीच हुआ है और बुध केंद्र के अंदर सप्तम भाव पर बैठा हुआ है, तो नीचभंग राजयोग यहाँ पर बनता है। तो यहाँ education और आपके कैरियर के लिए बहुत अच्छा है। शेयर बाजार आप करते हैं तो उसके लिए भी बहुत अच्छा योग बनता है। अब हम बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि के अंदर अष्टम भाव में मृत्यु स्थान में नीच हुआ है, लेकिन बृहस्पति केंद्र में होने के कारण कुंभ राशि का भी यहाँ पर नीचभंग राजयोग बनता है। तो ये राशि भी बहुत उत्तम आ रही है, आपको काफ़ी राहत यहाँ पर मिलेगी। मीन राशि में शुक्र नीच होकर के बैठा हुआ है और यहाँ पर भी उसकी मीन राशि की जो स्वामी है वो बृहस्पति है और बृहस्पति इसको शुक्र को देखता है तो इतना बुरा प्रभाव यहाँ पर नहीं आ रहा है। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो यहाँ पर नीचभंग राजयोग का प्रभाव बनेगा, रिलीफ मिलेगा। तो इस प्रकार से आपने देखा कि आठ राशियों का नीचभंग राजयोग बन जाता है, चार राशियों का नहीं बनता है। चार में दो राशियां ऐसी हैं जो कष्ट में आती हैं और और भी प्रकार से ये राजयोग बनते हैं। चंद्रमा से भी बन जाते हैं, लेकिन चंद्रमा तो हर सवा दो दिन के अंदर कहीं ना कहीं घूम जाता है, तो इस वजह से वहाँ कम बन पाते हैं। तो मित्रों, आपने देखा कि किस प्रकार से <clears throat> शुक्र पहले सिंह राशि में था, सूर्य से पीड़ित था, मंगल की चौथी दृष्टि से पीड़ित था और शनि की दृष्टि से पीड़ित था, लेकिन अभी खाली केतु से पीड़ित है नीच होने पर, लेकिन केतु उसका मित्र है। तो इस प्रकार से वो आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव रहा। यानी ये कहूँ मैं कि बहुत ज़्यादा नुकसानदायक वो नहीं रहा।
कि अगर देखा जाए पूर्ण रूप से तो बहुत सारी राशियों का नीच भंग राजयोग यहाँ पर बनता है। जैसे कि वृष राशि का यहाँ पर नीच भंग राजयोग बना, लेकिन पेट में तकलीफ मैंने बताई, यहाँ पर बताया मैंने आपको। तो इस प्रकार से फिर मैंने कहा मिथुन राशि, मिथुन राशि का नीच भंग राजयोग नहीं बनता है, लेकिन कर्क राशि का बनता है, है ना, क्योंकि आ जाता है बुध। ऐसे ही सिंह राशि की बात मैंने करी थी, सिंह राशि के अंदर भी नीच भंग राजयोग बनता है। तो ऐसे आठ राशियों का नीच भंग राजयोग बन रहा है और चार का नहीं बनता। मित्रों, डिटेल जानकारी के लिए आप मुझे संपर्क कर सकते हैं, मैं आपको अपना नंबर देता हूँ, इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अब मैं आपसे हाथ लेता हूँ। नमस्कार।